हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अच्छे से स्टडी कर रहे होंगे। मैं आज आपके लिए reasoning का प्रैक्टिस सेट फर्स्ट लेके आया हूँ। देखिए, चलते हैं, करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, जैसे किसी गाय के बच्चे को हम बछड़ा कहते हैं ना, वैसे ही किसी बकरी के बच्चे को क्या कहेंगे हम? गाय के बच्चे को हम बछड़ा कहते हैं और बकरी के बच्चे को क्या कहेंगे? बिल्कुल आसान सा लेके आया हूँ मैं क्वेश्चन पहले, और फिर उसका लेवल बढ़ाते चलेंगे। राइट आंसर रहेगा मेमना, जो कि राइट आंसर ये रहेगा। सेकंड क्वेश्चन, जिस तरह जहाज कप्तान से संबंधित है वैसे ही अखबार किससे संबंधित है? दीजिए जवाब। हम आंसर इसका तभी कर पाएंगे जब ये हमें चारों ऑप्शनों का पता होगा मीनिंग, कि पाठक क्या करता है, मुद्रक क्या करता है, संपादक, प्रकाशक, क्या क्या कार्य होता है इनका। राइट आंसर संपादक। संपादक कौन होता है? जो पुस्तक को, मतलब जो समाचार पत्र, सामयिक पत्र, जो सामग्री का अध्ययन करता है, उसका स्वरूप बनाता है जो भी, वो होता है संपादक। अखबार पत्र जैसे इनका जो स्वरूप ढांचा तैयार करता है वो संपादक होता है। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। जिस तरह से मछली जल से संबंधित है वैसे ही चिड़िया किससे संबंधित होगी? बिल्कुल आसान है। कमेंट में स्कोर कार्ड जरूर बताएं कि कितने क्वेश्चन ठीक है और कितने क्वेश्चन गलत है। राइट आंसर रहेगा आकाश। अगला क्वेश्चन, किसी बुजुर्ग व्यक्ति का पुत्र मेरे पुत्र का चाचा है। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, जल्दी बताइए। मेरी माँ की इकलौती पुत्री के इकलौते पुत्र का संबंध उस बुजुर्ग व्यक्ति से क्या है?
देखिए, कोई बुजुर्ग व्यक्ति है, हमने सबसे पहले अपने आप से ही मानना है, मतलब अपने से ही लेकर मानना है कि स्टेटमेंट में क्या कह रखा है। बुजुर्ग व्यक्ति का पुत्र, बुजुर्ग व्यक्ति का पुत्र मतलब बुजुर्ग व्यक्ति अपने आप को ही मानना है। मेरे पुत्र का पुत्र और उसका चाचा यानी मेरे भाई होगा, तो मेरी माँ का इकलौता पुत्री है जो, मेरी माँ की इकलौती पुत्री मतलब मेरी सिस्टर, उसका पुत्र मेरा भाणजा हो गया, तो बुजुर्ग का उस भाणजे से क्या संबंधित हो गया? भतीजी तो हो नहीं सकता। जितना उसके एलिमिनेट करने की कोशिश किया करो ऑप्शनों को। भतीजी हो नहीं सकता, चाचा और नाती में से एक होगा, चाचा भी नहीं होगा। स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ो और फिर जवाब देना। राइट आंसर रहेगा नाती, जो कि ये है इसका आंसर। नाती कौन होता है पता आपको? नाती होता है पुत्री का पुत्र, या हम कह सकते हैं लड़की का लड़का। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन रहेगा, यदि परसों शुक्रवार था तो आने वाले परसों के बाद तीसरा दिन क्या होगा? मतलब हमें आज का दिन पता होगा तभी हम परसों का दिन निकालेंगे और उससे अगले तीसरा दिन निकाल पाएंगे। मान लेते हैं आज, एक सेकंड रुकिए दोस्तों, आज कोई भी दिन अभी नहीं मानेंगे। परसों शुक्रवार था मतलब ये आने वाले हो सकते हैं और हम इनको भविष्य के मानेंगे, मतलब भूतकाल के मानेंगे। परसों शुक्रवार था, परसों का मतलब कल शनिवार होगा, ठीक है दोस्तों, और परसों शुक्रवार था, ठीक है दोस्तों, और कल शनिवार मानेंगे, मतलब संडे हो गया उस दिन आज। तो आने वाले परसों के बाद तीसरा दिन क्या होगा? ये मंडे होगा, ये ट्यूसडे होगा। परसों के बाद कल, परसों, मंगलवार, उससे तीसरा दिन क्या होगा? मंगलवार से तीसरा दिन, कल बुधवार, परसों वीरवार, और उससे अगला पूछा है तीसरा दिन, तो शुक्रवार हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन बी।
ठीक है दोस्तों, एक बार करके देखना, जल्दी समझ में आ जाएंगे। अगला क्वेश्चन, सही क्रम का चयन करें जो दिए गए समीकरण में फिट होगा। मतलब इनमें से ऐसे बनाने हैं, इनका जो ये है जिसका आंसर ये आए थर्टी नाइन ही आए, इनमें से कौन सा होगा, कौन सी स्टेटमेंट ऐसी होगी जो सभी सिंबल इनमें फिट बैठ जाएंगे। इनको एलिमिनेट ऑप्शन करने की कोशिश किया करो। ठीक है दोस्तों, मतलब इनमें ऐसे देखो, पहले डिवाइड देखना होता है, सबसे पहले डिवाइड को देखो कहाँ फिट होगा, ये इससे भाग होगा नहीं होगा, इससे भी नहीं होगा, मतलब फर्स्ट और सेकंड में भाग नहीं आएगा। फर्स्ट ऐसे कौन से ऑप्शन है जिसमें फर्स्ट और सेकंड भाग नहीं है, मतलब भाग है वो देख लो, वो कट जाएंगे फर्स्ट और सेकंड में। इसमें भाग है, ये भी नहीं होगा, इसमें भी भाग है, ये भी नहीं होगा। मतलब दस और बारह में और छः में भाग कौन से में सबसे अच्छा फिट होगा, बारह और छः में ही फिट होगा सबसे अच्छा। तो लास्ट में भाग देखने की कोशिश करो, लास्ट में भाग होना चाहिए, लास्ट में भाग सी में ही है, जो कि राइट आंसर ये होगा। करके देख लेना, ट्वेंटी नाइन ही आंसर आएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, यदि क्यू का मतलब जोड़ना है, जे का मतलब गुणा है, टी का मतलब घटाना है, के का मतलब भाग देना है, तो ये स्टेटमेंट देख लो और इसके हिसाब से बताओ क्या आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, ये देखो दोस्तों, करके बताता हूँ आपको। तीस, के का मतलब भाग और टू का मतलब मतलब टू और क्यू का मतलब जोड़ना, थ्री, जे का मतलब क्या है इसमें दोस्तों, गुणा, सिक्स, टी का मतलब क्या है इसमें दोस्तों, घटाना, और फाइव। इसको देख लो, सोल्व कर लो, इसका आ जाएगा पंद्रह और छः तीन अठारह, प्लस का आएगा ये निशान और माइनस पाँच। अब इसको देख लो, पंद्रह और आठ कितने हो गए दोस्तों? पंद्रह और अठारह, तैंतीस। तैंतीस माइनस फाइव करोगे कितना आएगा? ट्वेंटी एट, जो कि बी होगा इसका राइट आंसर। ठीक है दोस्तों, reasoning एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें जीके के क्वेश्चन भी मेंशन होते हैं, मैथ भी होता है और इंग्लिश भी, मतलब ऑल टोटली सभी सब्जेक्ट आ जाते हैं reasoning में। इसका बताओ, रूस, मॉस्को, जर्मनी, क्या है ये सभी एक दूसरे की राजधानी है ये। रूस की मॉस्को है, जर्मनी की बताओ क्या है? हवाना है, ओस्लो है या बर्लिन या काबुल? राइट आंसर रहेगा बर्लिन। राइट आंसर बर्लिन होगा। काबुल किसकी राजधानी है? अफगानिस्तान की है। और ओस्लो क्या? ओस्लो एक खुद ही राजधानी है किसकी? नॉर्वे की। नॉर्वे देश है जो कि यूरोपियन महाद्वीप में है। और हवाना, हवाना दोस्तों, हवाना शायद क्यूबा की राजधानी है। क्यूबा की राजधानी है हवाना। तो राइट आंसर ये रहेगा। जिस प्रकार राजा का संबंध रानी से है, वैसे ही घोड़े का संबंध किससे होगा? पेन उठाने की जरूरत ही नहीं दोस्तों, इनमें ऐसे क्वेश्चन लेके आया हूँ। जिस प्रकार राजा का संबंध रानी से है, वैसे ही घोड़े का संबंध किससे है? राइट आंसर बी होगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, जिस तरह से देश का संबंध राष्ट्रपति से होता है, वैसे ही राज्य का संबंध किससे होगा? राष्ट्रपति देश का प्रमुख होता है, मतलब प्रथम सदस्य, मतलब आम प्रथम नागरिक होता है देश का राष्ट्रपति। भारत में राष्ट्रपति है और राज्य में क्या होगा? राइट आंसर रहेगा राज्यपाल।
ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, दिसपुर, असम, बेंगलुरु, बताओ क्या होगा आएगा इनका दोस्तों। असम की राजधानी दिसपुर और बेंगलुरु किसकी कैपिटल है? गुजरात की गांधीनगर हो गई। राइट आंसर रहेगा कर्नाटक, कर्नाटक होगा राइट आंसर। गुजरात की गांधीनगर, उड़ीसा की भुवनेश्वर और अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर। अगला क्वेश्चन। थैंक यू दोस्तों, मैं आपके सामने लेकर इतने ही क्वेश्चन लेके आया हूँ। धीरे धीरे इनकी संख्या बढ़ाने की कोशिश करूँगा। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं और स्कोर कार्ड अवश्य बताएं, इससे मेरा हौसला बढ़ेगा। धन्यवाद।